चलिए, इस पर और अधिक जानकारी के लिए कांग्रेस नेता सुनील परिहार हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। सुनील जी, jaipur greater, जोधपुर दक्षिण, कोटा दक्षिण में चुनाव का दौर जारी है, किस तरीके से यहाँ पर चुनाव के अंदर लोग अपना मतदान दे रहे हैं?
जोधपुर दक्षिण में मैं अभी बूथ पर से ही बोल रहा हूँ और दक्षिण में कांग्रेस का बहुत शानदार वोट आ रहा है और जनता का कंप्लीट रुझान जो बासनी क्षेत्र से लेके झालामंड से लेके और खेमे के कुएं तक इस क्षेत्र में मैं जाके आया हूँ, पूरा कांग्रेस में माहौल हुआ हुआ है और निश्चित रूप से कांग्रेस का वोट बन रहा है।
जी। तो सुनील जी, आप कह रहे हैं कि कांग्रेस की हवा चल रही है, लहर चल रही है, तो लोग भी कांग्रेस को वोट दे रहे हैं।
जी सर।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सुनील जी तमाम जानकारी के लिए। तो निगम चुनाव का दूसरा चरण है। कांग्रेस नेता सुनील परिहार जी हमारे साथ फोन लाइन पे जुड़े थे, जिनका कहना है कि निगमों में जो मतदान हो रहे हैं उसमें कांग्रेस की लहर चल रही है और लोग कांग्रेस को ही अपना मत दे रहे हैं। कोटा दक्षिण में चुनाव जारी, तीन निगमों में तीन सौ दस वार्ड हैं। आपको बता दें कि jaipur greater में एक सौ पचास वार्ड हैं, छह सौ छियासी यहां पर उम्मीदवार हैं। जोधपुर दक्षिण में भी अस्सी वार्ड हैं, तीन सौ बारह उम्मीदवार यहां पर। कोटा दक्षिण में अस्सी वार्ड हैं, दो सौ उन्यासी उम्मीदवार यहां पर और वहीं तीन नवंबर को होगी मतगणना। अधिक जानकारी निमिषा गौड़ भाजपा नेता हैं, वो देंगी हमें। निमिषा जी, किस तरीके से लोग अपने मत का इस्तेमाल कर रहे हैं? अभी हमारी कांग्रेस नेता सुनील परिहार जी से बात हुई थी, जिनका कहना है कि कांग्रेस की लहर चल रही है, लोग कांग्रेस को ही अपना मत दे रहे हैं। आपका क्या कुछ कहना है?
देखिए, मुंगेरी लाल की हसीन सपने देख सकते हैं वो, और आज जो स्थानीय नगर निगम के चुनाव में जिस तरह से जनता त्रस्त हो चुकी है प्रदेश की सरकार के तंत्र से, और ऐसे हालातों में उत्साह इनके नेताओं का होना वाजिब है, क्योंकि कथनी और करनी की खाई में ये लोग उतर चुके हैं। गेंद गेंद सत्ता में रहना जनता से कोई सरोकार नहीं, लेकिन राजनीति के आयाम बदल चुके हैं और अब जनता बहुत सजग और जागरूक है। जनता है ये सब जानती है और अपने मत का प्रयोग वो भारतीय जनता पार्टी के लिए इसलिए करेगी क्योंकि जो कहते हैं वो ही करते हैं। आज जवाबदेही और पारदर्शिता की बात जो की गई है शासन प्रशासन तंत्र में, भारतीय जनता पार्टी के काल में संभव हो पाया है। छब्बीस साल से तो जयपुर में इनका कभी बोर्ड बन नहीं पाया और बाकी जगह भी बोर्ड बनाए इन्होंने तो कार्य कर नहीं पाए। स्थानीय मुद्दे इतने हावी हो चुके, मेयर इन्होंने गेन केन करके बनाया था, लेकिन जब से कांग्रेस का कांग्रेस समर्थित मेयर बना जयपुर के अंदर, तो जयपुर के हालात किसी से छुपे नहीं है, ना काम करते हैं ना करने देते हैं। तो आज भाजपा बहुत निश्चिंत है, आशान्वित है कि हम पुनः छह के छह नगर निगम बनाएंगे, चाहे इन्होंने परिसीमन के माध्यम से विकेंद्रीकृत किया हो सेंधमारी के लिए, लेकिन ये सफल नहीं होंगे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया निमिषा जी तमाम जानकारी के लिए। तो भाजपा नेता निमिषा जी हमारे साथ जुड़ी हुई थी। निगम चुनाव का दूसरा चरण है।